नमस्कार, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल स्टार्टिंग फ्रॉम Scratch पे। आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो Bihar public service commission, Bihar लोक सेवा आयोग का एग्जाम अब काफ़ी नज़दीक है। इनफैक्ट सबका Admit card भी आ गया, 12 फरवरी को एग्जाम होने वाला है। तो ये जो वीडियो है ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ऊपर है। तो सिक्सटी सेवेंथ BPSC जो कि पिछले साल हुआ था 2022 में, उसका ये आंसर शीट है। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। ये पार्ट वन है क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, 140-50 क्वेश्चन हो जाते हैं। तो इसमें मैंने सिर्फ इक्यावन क्वेश्चन लिए हैं। तो आप लोग इस वीडियो को देखिए, इसमें आप सिर्फ इक्यावन क्वेश्चन ही नहीं सीखिएगा, इसमें आप 200 से ज़्यादा क्वेश्चन सीख कर जाइएगा। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो आइए बात करते हैं अपने पहले प्रश्न के बारे में। Who is known as frontier Gandhi? सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं? आपके ऑप्शंस हैं M A Jinnah, Mohammad Ali Jinnah, Shaukat Ali, Abul Kalam Azad, Abdul Ghaffar Khan, none of the above या तो फिर more than one of the above. तो इस वीडियो में मैंने टोटल 50 क्वेश्चंस लिए हैं। आप लोग सारे के सारे क्वेश्चंस ज़रूर अटेम्प्ट कीजिए। अगर आप 40 से ज़्यादा सही उत्तर दे पाते हैं, इसका मतलब है आपकी तैयारी ठीक चल रही है। और अगर आप 45 से भी ज़्यादा सही उत्तर दे पाते हैं, इसका मतलब है आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को। सीमांत गांधी के नाम से जो जाने जाते हैं वो हैं अब्दुल गफ्फार खान। इनके और भी कई नाम थे, जैसे कि बाचा खान, बादशाह खान, फ़करे अफगान, ये सारे नामों से ये जाने जाते थे। इनका एक और नाम था जो कि था सरहदी गांधी। वो इसलिए क्योंकि इनकी जो आइडियोलॉजी थी, जो विचारधारा थी, वो महात्मा गांधी जी से काफ़ी मिलती जुलती थी और इनकी जो फ्रेंडशिप थी वो भी महात्मा गांधी जी के साथ काफ़ी अच्छी थी, इसीलिए इनको सरहदी गांधी भी कहा जाता था। 1929 में ये एक ऑर्गेनाइजेशन को फाउंड किए थे जिसका नाम था खुदाई खिदमतगार, और ये एक नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस मूवमेंट था। इनको बाद में भारत रत्न भी दिया गया जो कि इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, और ये इनको मिला 1987 में। तो अब्दुल गफ्फार खान जी जो थे वो पार्टीशन के बिल्कुल खिलाफ थे। ये नहीं चाहते थे कि एक हिंदू मेजोरिटी एक हिंदुस्तान बने और मुस्लिम मेजोरिटी एक पाकिस्तान बने, वो इसके सख्त खिलाफ थे। तो इसीलिए बाद में जब कांग्रेस ने पार्टीशन प्लान को एक्सेप्ट किया तो ये कहीं ना कहीं अपने आप को बहुत ही एक मतलब अच्छा नहीं महसूस किए, एक ये भ्रमित महसूस किए अपने आप को, इन, ये ऐसा महसूस किए जैसे इनके साथ धोखा हो गया। इसीलिए इन्होंने कांग्रेस को कहा था, you have thrown us to the wolves, मतलब आपने हमें भेड़ियों के बीच में छोड़ दिया। क्योंकि ये नहीं चाहते थे पाकिस्तान बने, बाद में पाकिस्तान बन गया, तो इसीलिए इन्होंने कांग्रेस को ये बोला था कि आपने हमें भेड़ियों के बीच में छोड़ दिया है। तो इस तरीके से इस इसके ऊपर काफ़ी क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे कि you have thrown us to the wolves, ये किनका कथन था, फिर इनको भारत रत्न कब मिला, या खुदाई खिदमतगार को किसने फाउंड किया, या तो फिर सरहदी गांधी किसको कहा जाता है। इस तरीके के कई क्वेश्चंस इसमें बन सकते हैं, इसीलिए आप ये सारे पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। आइए चलते अपने दूसरे प्रश्न की ओर। सरदार उधम सिंह किल्ड हुम, सरदार उधम सिंह ने किसे मारा था? General Dyer, Curzon Wyllie, Michael O'Dwyer या सॉन्डर्स, या तो फिर नन ऑफ द एबव या more than one of the above. तो यहाँ पे जो ऑप्शंस है इसमें दो कंफ्यूजिंग है, जनरल डायर और माइकल ओ ड्वायर। तो जनरल डायर जो था वो उस समय कमांडिंग ऑफिसर था जलियांवाला बाग में जब यह हत्याकांड हुआ था तो वहाँ पे ये कमांडिंग ऑफिसर था। लेकिन जो माइकल ओ ड्वायर था ये था उस समय का पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर था। तो सरदार उधम सिंह ने माइकल ओ ड्वायर को मारा था क्योंकि उन्होंने कहीं ना कहीं इसे दोषी पाया था जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए। तो आइए इसके बारे में और कुछ जान लेते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है वो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था और इसको अमृतसर हत्याकांड भी कहा जाता है क्योंकि अमृतसर में हुआ था इसीलिए अमृतसर हत्याकांड भी इसको कहा जाता है। तो बाद में लगभग 20 सालों के बाद उधम सिंह ने 13 मार्च 1940 को माइकल ओ ड्वायर को मारकर अपना बदला पूरा किया। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि उस समय माइकल ओ ड्वायर पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे और इन्होंने इस हत्याकांड को सपोर्ट किया था, इसीलिए इन्होंने माइकल ओ ड्वायर से ही बदला लिया था सरदार उधम सिंह ने। और ये जो रेजिनाल्ड डायर थे, ये उस समय मैंने आपसे कहा कि ये जनरल ऑफिसर कमांडिंग थे उस दिन, जिन्होंने उस फील्ड में मतलब जलियांवाला बाग में वो निहत्थे लोगों पे गोली चलाने का आदेश जो दिया था वो जनरल डायर था। तो इन्होंने जनरल डायर से बदला ना लेकर माइकल ओ ड्वायर से बदला लिया था क्योंकि ये लेफ्टिनेंट गवर्नर थे उस समय पंजाब के। तो जो ऑफिशियल डेथ का जो आंकड़ा था वो तो 400 से भी कम था, लेकिन अदर एस्टिमेट्स को अगर माने बाकी आंकड़ों को तो लगभग 1000 से ज़्यादा लोगों की उस हत्याकांड में मृत्यु हुई थी। तो आइए तीसरे प्रश्न को देखते हैं। तीसरा प्रश्न देखते हैं, in which year first census was introduced in India? Bharat में प्रथम जनगणना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? 1872, 1901, 1911 या 1921? तो जो पहली जनगणना थी वो हुई थी 1872 ईस्वी में। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। तो 1872 ईस्वी में जब लॉर्ड मेयो थे, वाइस रॉय थे, उस समय पहली जनगणना संपन्न हुई थी भारत में। लेकिन जब आपसे पूछा जाए कि पहली ऑफिशियल जनगणना या पहली कंप्लीट जनगणना अगर पूछा जाए वो कब हुई थी, तो वो हुई थी 1881 में। और उस समय जो वाइस रॉय थे वो थे लॉर्ड रिपन। तो अगर नॉर्मली आपसे पूछा जाए कि पहली जनगणना कब हुई थी तो 1872, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि पहली ऑफिशियल जनगणना कब हुई थी तो वो हुई थी 1881 में। और इसको सिंक्रोनाइज्ड सेंसस भी कहा जाता है 1881 वाले को।
सिंक्रोनाइज्ड का मतलब ये होता है कि एक स-, एक ही समय में एक देश के हर हिस्से में अगर जनगणना हो रही है तो उसको सिंक्रोनाइज्ड सेंसस कहा जाता है। लेकिन जो 1872 में हुआ था वो अलग-अलग समय पे हुआ था, इसीलिए इसको सिंक्रोनाइज्ड सेंसस नहीं कहा जाता है। फिर सेंसस 2011 जो था वो 15वां सेंसस था और अभी जो चल रहा है 2023 में वो है 16वां सेंसस। तो 2021 इसलिए मैंने लिखा है क्योंकि 2021 में होने वाला था लेकिन कोरोना के कारण नहीं हो पाया, तो अभी 2023 में हो रहा है, तो ये 16वां सेंसस है। आइए देखते हैं चौथे प्रश्न को। Who was the third satyagrahi of individual satyagraha launched by Mahatma Gandhi in 1940? Mahatma Gandhi द्वारा 1940 में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह के तीसरे सत्याग्रही कौन थे? Vinoba Bhave, Jawaharlal Nehru, Rajendra Prasad, Brahmadatta, none of the above या तो फिर more than one of the above. तो विनोबा भावे तो पहले थे, इसीलिए ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। जवाहरलाल नेहरू दूसरे थे तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। यहाँ पे तीसरे सत्याग्रही पूछ रहा है और तो तीसरे जो थे वो थे ब्रह्मदत्त, यही थे तीसरे सत्याग्रही। तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसका, डी करेक्ट हो जाएगा। तो इंडिविजुअल सत्याग्रह 1940-41 में ये लॉन्च हुआ था और महात्मा गांधी जी इसको शुरुआत किए थे और वो इसलिए हुआ था क्योंकि जो राइट टू फ्री स्पीच है इसको कहीं ना कहीं अफर्म करना था, लागू करना था। तो पहले सत्याग्रही जैसे मैंने, जैसा कि मैंने आपको बताया आचार्य विनोबा भावे थे, दूसरे जवाहरलाल नेहरू जी थे और तीसरे ब्रह्मदत्त जी थे। आइए देखते हैं पांचवा प्रश्न। In which year Orissa separated from Bihar? किस वर्ष उड़ीसा को बिहार से पृथक किया गया, मतलब अलग किया गया? 1912, 1936, 1956 या तो फिर सन 2000 में। तो उड़ीसा को बिहार से अलग किया गया था 1936 ईस्वी में। तो सबसे पहले 22 मार्च 1912 को बिहार और उड़ीसा को अलग किया गया था बंगाल से। बाद में फिर 1 अप्रैल 1936 को उड़ीसा को अलग किया गया बिहार से। तो उस समय उड़ीसा एक नया राज्य बना 1 अप्रैल 1936 को। उड़ीसा के जो अभी सीएम है वो है नवीन पटनायक, जो कि काफ़ी सालों से हैं, और उड़ीसा के गवर्नर जो हैं वो हैं प्रोफेसर गणेशी लाल। आइए देखते हैं छठा प्रश्न। What is the boundary line between India and China called? Bharat और चीन के बीच की जो सीमा रेखा है उसको क्या कहा जाता है? McMahon line, Radcliffe line, Indira point, Durand line, या तो फिर इनमें से कोई नहीं, या तो फिर एक से ज़्यादा अगर करेक्ट ऑप्शन है तो आप ऑप्शन ई मार सकते हैं। तो मैकमोहन लाइन यही करेक्ट ऑप्शन है इसका, ऑप्शन ए ही इसका करेक्ट हो जाएगा। रेड क्लिफ लाइन जो है वो इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर है। इंदिरा पॉइंट जो है वो इंडिया का जो सदर्न मोस्ट टेरिटरी है वो इंदिरा पॉइंट कहलाता है। डुरंड लाइन जो है ये पाकिस्तान और, और अफगानिस्तान के बीच की बाउंड्री है। तो आइए इसके बारे में देख लेते हैं। ये है देखिए रेड क्लिफ लाइन। जब पाकिस्तान बना था 1947 में तो पाकिस्तान दो हिस्सों में था, एक वेस्टर्न पाकिस्तान और एक था ईस्टर्न पाकिस्तान। तो ये जो बाउंड्री है ये है डुरंड रेड क्लिफ लाइन, एक इस साइड है और एक इस साइड है। तो भारत और पाकिस्तान का बाउंड्री था ये, लेकिन अब तो ये बांग्लादेश बन चुका है। तो अभी कह सकते हैं भारत पाकिस्तान और भारत बांग्लादेश का भी बाउंड्री है रेड क्लिफ लाइन।
तो आइए देख लेते हैं कुछ और, जैसे कि यहाँ तो तीनों हम लोग देख चुके हैं। मैकमोहन लाइन चाइना और इंडिया का है, रेड क्लिफ इंडिया और पाकिस्तान का है, डूरंड लाइन पाकिस्तान और अफगानिस्तान का है। थर्टी फर्स्ट पैरेलल जो है ये है ईरान और इराक का बाउंड्री। थर्टी एट्थ पैरेलल जो है, अड़तीस पैरेलल, ये है साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया का बाउंड्री है। फोर्टी नाइन्थ पैरेलल जो है ये है यूएसए और कनाडा का बाउंड्री। तो ये सब पॉइंट्स आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। सातवां प्रश्न देखते हैं, the total geographical area of Bihar state is, Bihar राज्य का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है कितना है? चौरानवे हज़ार दो सौ स्क्वायर किलोमीटर, चौरानवे हज़ार तीन सौ सोलह स्क्वायर किलोमीटर, चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर, चौरानवे हज़ार पाँच सौ छब्बीस स्क्वायर किलोमीटर, या तो फिर इनमें से कोई नहीं, या तो फिर एक से ज़्यादा सही। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर या वर्ग किलोमीटर जो है ये बिहार का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है। तो बिहार जो है, अगर आप मैप देखिए बिहार का, तो ये ऑलमोस्ट रेक्टेंगुलर है, मतलब आयताकार है अगर देखा जाए शेप में तो। तो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर जो है ये तो किलोमीटर में है, लेकिन अगर इसको माइल में कन्वर्ट करेंगे, मील में, तो वो हो जाएगा छत्तीस हज़ार तीन सौ संतावन, इतना स्क्वायर माइल हो जाएगा अगर इसको माइल में कन्वर्ट करेंगे तो। अब अगर बिहार का ये आप मैप देखिए तो ईस्ट से वेस्ट जो है वो है बिहार का जो मैप है वो है चार सौ तिरासी किलोमीटर ईस्ट से वेस्ट है। यहाँ मैं लिख देता हूँ ताकि आप क्लियर देख सकें, चार सौ तिरासी किलोमीटर है ईस्ट से वेस्ट। अगर आप नॉर्थ से साउथ देखिएगा, नॉर्थ से साउथ, तो ये है तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर है। बिहार में जो टोटल लोकसभा की सीटों की अगर हम लोग बात करें तो यह है चालीस सीटें हैं। अगर राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा में टोटल सोलह सीटें हैं। अगर विधानसभा की बात करें तो विधानसभा में दो सौ तैंतालीस सीट है। बिहार की अगर पॉपुलेशन देखें हम लोग तो ये है दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन। ऑब्वियसली ये दो हज़ार ग्यारह का सेंसस है, क्योंकि दो हज़ार इक्कीस का जो सेंसस है वो अब तक आया ही नहीं है, तो दो हज़ार ग्यारह का सेंसस ही हम लोग को ऑफिशियल आंकड़ा देखना है, तो उसके अनुसार यही है आबादी। अगर हम लोग जनसंख्या घनत्व की बात करें तो वो है ग्यारह सौ दो, ये है पर किलोमीटर स्क्वायर, ये बिहार का जनसंख्या घनत्व है। और अगर टोटल एरिया की बात करें तो वो है two point eight six percent, जितना भारत का टोटल एरिया है उसका two point eight six percent Bihar का एरिया है। तो आइए देखते हैं आठवां प्रश्न, which river is known as sorrow of Bihar. Bihar का शोक किस नदी को कहा जाता है? मतलब इससे बिहार को बहुत दुख पहुंचता है, बिहार के लिए काफ़ी शोक का विषय है ये नदी, तो वो कौन सा है? घाघरा, गंगा, कोसी, सोन नदी। तो ये चारों में कौन सा है? तो वो है कोसी नदी को कहा जाता है बिहार का शोक कहा जाता है। तो कोसी का जो ओरिजिनल नाम है वो है कौशिकी।
कौशिकी इसका ओरिजिनल नाम है और इसका एक और नाम है वो है सप्तकोशी। सप्तकोशी इसलिए कहा जाता है सप्तकोशी क्योंकि इसके जो सात ट्रिब्यूटरी है, मतलब सात सहायक नदियां हैं, इसीलिए इसको कहा जाता है सप्तकोशी भी इसको कहा जाता है। नौवां प्रश्न देखते हैं, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति कौन है? संथाल, कोल, भील या गोंड? इन चारों में कौन सी ऐसी जनजाति है अनुसूचित जनजाति जो कि सबसे ज़्यादा है जनसंख्या में? तो वो है भील है। तो नौवां का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा भील जनजाति सबसे ज़्यादा है। टोटल जो अनुसूचित अनुसूचित जनजातियां हैं उसमें अड़तीस परसेंट अकेले भील ही अनुसूचित जनजाति है अकेले। और ये कुछ राज्यों में जैसे कि अगर महाराष्ट्र देख ले, यहाँ बहुत ज़्यादा पाई जाती है, मतलब मिलती है। छत्तीसगढ़ ये जनजाति यहाँ भी बहुत ज़्यादा मिलती है। इसके अलावा कुछ और राज्य जैसे कि गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, एमपी हो गया, त्रिपुरा हो गया, इन राज्यों में ये जो अनुसूचित जनजाति है भील की जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा है। दसवां प्रश्न देखते हैं, On which date Sukhdev Bhagat Singh and Rajguru were hanged? Sukhdev Bhagat Singh और तथा राजगुरु को किस तारीख को फांसी दी गई थी? आपके ऑप्शंस है 12 नवंबर 1930, 23 मार्च 1931, 7 सितंबर 1931 या तो फिर 4 मार्च 1931। तो इन लोगों को फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931 को। हालांकि दिया जाने वाला था 24 मार्च को, लेकिन चूंकि विरोध इतना ज़्यादा हो रहा था तो कहीं ना कहीं ये लोग क्या किए कि गुपचुप तरीके से एक दिन पहले ही फांसी पे लटका दिए थे इन तीनों को। इन तीनों को अरेस्ट किया गया था 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को, क्योंकि इन्होंने सेंट्रल असेंबली में बम फेंका था, इसीलिए अरेस्ट किया गया था। बाद में इनको फांसी की सज़ा दी गई थी क्योंकि ये सॉन्डर्स हत्याकांड में सब शामिल थे, तो इनको 24 मार्च को दी जाने वाली थी फांसी, लेकिन एक दिन पहले गुपचुप तरीके से 23 मार्च 1931 को इन तीनों को फांसी दे दी गई। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सपोर्ट कीजिए। आगे और भी क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ग्यारहवां प्रश्न देखते हैं, संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? तो संथाल विद्रोह के जो नेता थे वो थे सिद्धू और कानू। तो एक्चुअली ये चार भाई थे, इनके अलावा भी थे दो, जैसे कि एक थे चांद और एक थे भैरव। ये सब भाई ही थे चारों के चारों, और यही चारों संथाल विद्रोह के नेता थे। और संथाल विद्रोह जो था वो हुआ था 1855-56 में हुआ था संथाल विद्रोह। इसको हूल विद्रोह या तो फिर पहाड़िया विद्रोह भी कहा जाता है। पहाड़िया विद्रोह भी संथाल विद्रोह को कहा जाता है। बारहवां प्रश्न देखते हैं, मगध शासक बिंबिसार जो थे इनका चिकित्सक कौन था? शैलभद्र, विजयसेन, जीवक या तो फिर मनु। तो इनके जो चिकित्सक थे वो थे जीवक। और इनके साथ साथ ये महात्मा बुद्ध, महात्मा बुद्ध जी के भी ये चिकित्सक थे, क्योंकि महात्मा बुद्ध जो थे वो बिंबिसार के ही कंटेम्प्रेरी थे, मतलब समकालीन थे, दोनों एक ही समय पे थे। तो ये इनके भी चिकित्सक थे और बिंबिसार के भी चिकित्सक थे। बिंबिसार वही हैं, ये हर्यंकर डायनेस्टी के फाउंडर भी थे, हर्यंकर डायनेस्टी के ये फाउंडर भी रहे हैं, तो इन दोनों के ही चिकित्सक थे जीवक। तेरहवां प्रश्न देखते हैं, सारगैसो सागर ये एक हिस्सा है, किसका हिस्सा है? इंडियन ओशियन का, आर्कटिक ओशियन का, नॉर्थ अटलांटिक ओशियन का या साउथ अटलांटिक ओशियन का? तो ये जो है ये नॉर्थ अटलांटिक ओशियन का एक हिस्सा है सरगैसो सागर। यहाँ मैप में देखिए, ये है सरगैसो सागर और ये है अटलांटिक ओशियन, तो ये नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में है सरगैसो सी। और सरगैसो सी की एक खास बात यह है कि इकलौता ऐसा सी है पूरे वर्ल्ड में जिसका कोई भी लैंड बाउंड्री नहीं है। चारों तरफ देखिए इसके सागर है अटलांटिक ओशियन और बीच में यह है सरगैसो सागर, तो इसका कोई भी लैंड बाउंड्री नहीं है, ऐसा इकलौता सागर है ये। तो ये भी जीके में कई बार पूछ लिया जाता है। चौदहवां प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन से सामाजिक सुधार विलियम बेंटिक ने प्रारंभ किए थे? तो विलियम बेंटिक जो थे वो first governor general of India ये थे, first governor general of India, और ये बने थे 1833 ईस्वी में। तो अब देखते हैं अबोलिशन ऑफ सती, सती प्रथा का उन्मूलन इन्होंने ही किया था और ये हुआ था 1829 ईस्वी में, और ये हुआ था राजा राम मोहन रॉय जी के सपोर्ट से। राजा राम मोहन रॉय जी के सपोर्ट से लॉर्ड विलियम बेंटिक ने इसको ख़त्म किया था। उसके बाद अगर देखें संगठित ठगी जो चलती थी इसको भी इन्होंने ही समाप्त किया था, और ये समाप्त किया था इन्होंने कर्नल स्लीमैन के सपोर्ट से। कर्नल स्लीमैन के सपोर्ट से 1830 ईस्वी में इसको इन्होंने समाप्त किया था। लेकिन जो स्लेवरी था ये 1843 ईस्वी में समाप्त हुआ था, जो कि इनके द्वारा नहीं हुआ था। और एक और जो था removal of disabilities due to change of religion, ये किया था लॉर्ड डलहौजी ने, और ये साल था 1850। तो ये दोनों जो थे वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा नहीं हुए थे। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो इसके हिसाब से जो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन ई। एक से ज़्यादा सही उत्तर है, इसीलिए ऑप्शन ई हो जाएगा इसमें। आइए अब देखते हैं पंद्रहवा, Who launched secret radio during the Quit India movement? Bharat छोड़ो आंदोलन के दौरान खुफिया रेडियो किसने प्रारंभ किया था? तो यह किया गया था उषा मेहता जी के द्वारा। तो भारत छोड़ो आंदोलन कब लॉन्च हुआ था? तो ये लॉन्च हुआ था 8 अगस्त 1942 ईस्वी को भारत छोड़ो आंदोलन लॉन्च हुआ था। और खुफिया रेडियो जो था ये, ये आया था 14 अगस्त 1942 को। तो ये जो सीक्रेट रेडियो था, खुफिया रेडियो, इसको और भी कुछ नामों से जाना जाता था, जैसे कि कांग्रेस रेडियो, कांग्रेस रेडियो या तो फिर आज़ाद रेडियो, ये सब इसी के ही नाम थे। तो बेसिकली ये एक भूमिगत रेडियो स्टेशन था और ये कहा जाता है कि आईएनसी का ये मुखपत्र था, मतलब आईएनसी जो चाहती थी वो इस रेडियो के थ्रू बोलती थी। तो यही था ये मतलब मुखपत्र था। जैसे कि अभी आप लोग सुनते होंगे कि शिवसेना जो एक पॉलिटिकल पार्टी है उसका मुखपत्र है सामना, मतलब वो जो चाहती है वो इस पेपर में छापती है। उसी तरीके से जो आईएनसी मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस चाहती थी वो इस कांग्रेस रेडियो मतलब खुफिया रेडियो से आगे उस बात को बढ़ाती थी, लोगों तक पहुंचाती थी। सोलहवां प्रश्न देखते हैं, बिहार के किस जिले में तेल्हड़ कुंड जलप्रपात अवस्थित है? सासाराम, नवादा, कैमूर या रोहतास? तो ये जो तेल्हड़ कुंड जलप्रपात है ये है कैमूर जिले में है। आइए इसके बारे में और भी कुछ देखते हैं। जैसे कि ये देखिए इसका व्यू है, काफ़ी अच्छा व्यू है, आप इसको देख सकते हैं। तेल्हड़ कुंड जो वाटरफॉल है ये है कैमूर में। कैमूर में एक और वाटरफॉल है जिसका नाम है करकट वाटरफॉल, ये भी है कैमूर में। देख सकते हैं कितना सुंदर दृश्य है इस वाटरफॉल का। इसके बाद अगर कुछ और वाटरफॉल देखें, जैसे कि एक है ककोलत वाटरफॉल, ये भी एक जलप्रपात है, ये है नवादा जिले में। और एक है तुतला भवानी वाटरफॉल, ये है रोहतास जिले में है। एक और रोहतास जिले में है जो कि है मंझर कुंड वाटरफॉल, ये भी है रोहतास जिले में। तो ये सब काफ़ी अच्छा दृश्य है, अगर आप देख सकते हैं ऐसा वाटरफॉल। तो जब भी गर्मियों की छुट्टियों में आप लोग ज़रूर जाइए एग्जाम के बाद ऐसे वाटरफॉल में एंजॉय करने। आइए देखते हैं सत्रहवां प्रश्न, एशिया की सबसे बड़ी एवं ताज़ा जल वाली गोखुर झील बिहार में कौन सी है? घोघा लेक, कांवर लेक, अनुपम लेक या कुशेश्वर लेक? तो ये है कांवर लेक, जो कि एशिया की सबसे बड़ी है ताज़ा जल वाली, मतलब जो झील है वो यही है, कांवर लेक है। इसके बारे में और कुछ जान लीजिए, ये कहाँ है? तो ये है बेगूसराय जिले में है, बेगूसराय जिले में है। और इसकी सबसे खास बात ये है कि ये बिहार का इकलौता जो है वो है रामसर साइट है, बिहार का इकलौता है। टोटल इंडिया में जो है टोटल रामसर साइट ये है टोटल पचहत्तर है, लेकिन बिहार का इकलौता है ये। आइए अठारहवां देखते हैं, बिहार के किस जिले में सबसे अधिक सोने का भंडार मिला है? मुंगेर, जमुई, बांका या कटिहार? तो ये मिला है जमुई में मिला है सबसे अधिक सोने का भंडार। एक सर्वे हुआ, सर्वे के हिसाब से मिला, और यहाँ पे लगभग 222 मिलियन टन सोने का भंडार है यहाँ पे सर्वे के अनुसार बिहार के जमुई जिले में। हालांकि अभी इसमें खोज हुआ नहीं है, मतलब खोजा नहीं गया, लेकिन सर्वे के अनुसार पता चलता है। तो यहाँ पे 222 मिलियन टन सोना मिला है और भी कई खनिज यहाँ पे दबे हुए हैं। उन्नीसवां देखते हैं, बिहार के किस जिले को सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है? कटिहार, भोजपुर, भागलपुर या बांका? तो वो जिला है भागलपुर। भागलपुर को जाना जाता है सिल्क सिटी के नाम से, क्योंकि यहाँ पे जो एक सिल्क है तूषा सिल्क, ये काफ़ी फेमस है, इसीलिए इसको सिल्क सिटी के नाम से भी जाना जाता है। जैसे कि अगर हम लोग मालदा के बारे में बात करें जो कि पश्चिम बंगाल में है, तो इसको कहा जाता है मैंगो सिटी।
मैंगो सिटी कहा जाता है। नासिक जो है महाराष्ट्र में, इसको कहा जाता है wine capital of India, wine capital of India के नाम से ये जाना जाता है नासिक। ठीक वैसे ही जैसे कि वाराणसी, अगर हम लोग वाराणसी के बारे में बात करेंगे तो ये जाना जाता है स्पिरिचुअल या तो फिर रिलीजियस कैपिटल ऑफ इंडिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चौंसठ तो सिर्फ घाट है, चौंसठ से भी ज़्यादा है, ऑलमोस्ट चौंसठ घाट कह सकते हैं, और दो हज़ार से ज़्यादा मंदिर इस अकेले वाराणसी में है, इसीलिए इसको रिलीजियस कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। बीसवां प्रश्न देखते हैं, भारत की जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार बिहार में महिला साक्षरता दर क्या है? इकसठ पॉइंट अस्सी percent, sixty one point eight zero percent आप कहिए, seventy one point two five percent, fifty point five zero percent, fifty one point five zero percent. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है बीसवां का वो हो जाएगा option D, fifty one point five zero percent है महिला साक्षरता दर। और ये है दो हज़ार ग्यारह के अनुसार, क्योंकि ऑफिशियल आंकड़ा तो अभी हमारे पास यही मौजूद है, दो हज़ार इक्कीस का तो अब तक आया नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा fifty one point five zero percent. तो अगर हम लोग देखें कि टोटल लिटरेसी रेट क्या था बिहार का दो हज़ार ग्यारह के अनुसार, तो ये था sixty one point eight percent. इसमें अगर हम लोग मेल लिटरेसी रेट की बात करें कि पुरुष कितने पढ़े लिखे थे, तो वो थे seventy one point two percent. लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है महिलाओं का, तो अगर वीमेन लिटरेसी रेट की हम लोग बात करें तो वो था fifty one point five percent. अगर हम लोग सेक्स रेशियो की बात करें बिहार के, तो वो था नौ सौ अट्ठारह दो हज़ार ग्यारह के आंकड़े के अनुसार। इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं, भारत का राष्ट्रपति कितनी बार पुनः चुनाव के लिए पात्र होता है? एक बार, दो बार, तीन बार, या तो फिर कितनी भी बार वो बन सकता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन डी हो जाएगा। भारत का राष्ट्रपति कोई कितनी बार भी बन सकता है, हालांकि अमूमन दो बार लोग बनते हैं मैक्सिमम, उससे ज़्यादा कोई चुनाव लड़ता ही नहीं है राष्ट्रपति पद के लिए। लेकिन हम लोग अगर बात करें यूएसए की बात करें तो वहाँ पे अभी एक कानून बन गया है, अभी नहीं मतलब सौ साल से ज़्यादा हो गया कानून बने, यूएसए में कोई भी व्यक्ति दो बार ही राष्ट्रपति बन सकता है, उससे ज़्यादा राष्ट्रपति नहीं बन सकता यूएसए में। हालांकि हमेशा से ऐसे नहीं था, पहले यूएसए में कोई राष्ट्रपति कितनी बार भी बन सकता था। तो वहाँ पे एक राष्ट्रपति हुए हैं F D Roosevelt, Franklin Delano Delano Roosevelt, ये हाईएस्ट अब तक बने तो दो से ज़्यादा, और ये बने थे चार बार अमेरिका में राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डेलानो रूजवेल्ट, ये चार बार बने थे। उसके बाद फिर कानून बन गया और अब अमेरिका में सिर्फ दो ही बार कोई राष्ट्रपति बन सकता है, जबकि इंडिया में कितनी बार भी चाहे तो इंडिया में बन सकता है राष्ट्रपति। बाईसवां देख बाईसवां प्रश्न देखते हैं, लोकसभा में सामान्यतः कितने सत्र होते हैं? तीन, चार, पाँच या छः? तो लोकसभा में सामान्यतः तीन सत्र होते हैं। तो एक है बजट सेशन, बजट सत्र, जो कि फरवरी से लेकर मई तक ये चलता है। दूसरा है मॉनसून सेशन, तो ये चलता है जुलाई से लेकर सितंबर तक। और तीसरा है विंटर सेशन, ये नवंबर में स्टार्ट होता है और दिसंबर तक ये चलता है। तो अभी बजट सेशन स्टार्ट होने वाला है फरवरी में, तो अगर इसके अलावा देखा जाए तो कई बार यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि दो सत्र के बीच में कितना गैप होना चाहिए मैक्सिमम, तो मैक्सिमम होना चाहिए छः महीने का गैप, छः महीने का गैप होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि एक साल में कम से कम दो सेशन, दो सत्र तो होना ही चाहिए। ऐसे जनरली तीन होता है, लेकिन कम से कम दो तो होना ही चाहिए। तेईसवां प्रश्न देखते हैं, भारत में प्रथम कोयला खान कहाँ खोदी गई थी? झरिया, रानीगंज, धनबाद या आसनसोल? तो पहला जो कोयला का खान था वो था रानीगंज में, और ये हुआ था सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा ये किया गया था। और रानीगंज कहाँ है? यह है वेस्ट बंगाल में। चौबीसवां प्रश्न देखते हैं, अखबारी कागज उद्योग निम्न में से किस स्थान पर अवस्थित है? सतना, दुर्गापुर, नेपानगर या कानपुर? तो यह है नेपानगर, जो कि है एमपी में, यहीं पे ये मौजूद है अखबारी कागज का उद्योग। और ये जो है ये एशिया का पहला पेपर मिल था, इसको इनॉग्रेट किया गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। पच्चीसवां देखते हैं, भारत का कौन सा राज्य थोरियम उत्पाद में अग्रणी है? केरला, बिहार, झारखंड या मध्य प्रदेश? तो थोरियम उत्पाद में जो अग्रणी है वो है केरला। और थोरियम किस चीज़ के लिए काम आता है? तो ये न्यूक्लियर एनर्जी को, न्यूक्लियर एनर्जी को जनरेशन के लिए, जनरेशन में ये काम आता है थोरियम। तो केरला इसमें सबसे अग्रणी है। इसके अलावा अगर देखें तो आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, ये सब राज्य का भी काफ़ी हिस्सा है थोरियम उत्पादन में। छब्बीसवां देखते हैं, किस राज्य में पंचायत व्यवस्था नहीं है? नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, केरला। तो नागालैंड में भी नहीं है, मिजोरम में भी नहीं है, केरला में भी नहीं है, और के, सॉरी मेघालय में भी नहीं है, केरला में तो है, इसीलिए ये तीनों में नहीं है। तो ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ई हो जाएगा, more than one of the above. इन तीनों राज्यों में नहीं है पंचायत व्यवस्था, और साथ साथ यूटी की अगर बात करें तो दिल्ली में नहीं है पंचायत की व्यवस्था। तो आइए बात करते हैं सत्ताईसवां प्रश्न के बारे में। भारत में यदि एक राज्य एक चुनाव लागू किया जाता है तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संशोधन की आवश्यकता होगी? तो इसमें संशोधन की आवश्यकता होगी आर्टिकल 83 में भी होगी, आर्टिकल 172 में भी होगी। तो इस तरीके से जो ऑप्शन है ऑप्शन ई हो जाएगा इसका करेक्ट। तो ये दोनों जो आर्टिकल है ये बेसिकली संबंधित है सदन, संसद के जो दोनों सदन होते हैं उसमें जो अवधि है, जैसे कि लोकसभा की अवधि है पाँच, पाँच साल और राज्यसभा की अवधि है छः साल, तो इसमें कहीं ना कहीं संशोधन करना ही पड़ेगा। तो ऑप्शन ई इसमें करेक्ट हो जाएगा। अट्ठाईसवां देखते हैं, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष कौन थे? लॉ कमीशन के। तो justice J L Kapoor, justice V K Sundaram, justice, justice T V Venkatarama Iyer या तो फिर मिस्टर एम सी सेटलवाड। तो ये थे मिस्टर एम सी सेटलवाड, इसके पहले विधि आयोग के अध्यक्ष थे लॉ कमीशन के। तो उस समय जो थे ये अटॉर्नी जनरल थे, महान्यायवादी थे, तो यही बन गए लॉ कमीशन के भी चेयरमैन एम सी सेटलवाड। और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1955 में, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया जो पहला था उसका आ, मतलब स्थापना हुआ था 1955 में।
उनतीसवां प्रश्न देखते हैं, प्रत्येक राज्य में लोकसभा की सीटों का निर्धारण परिसीमन आयोग द्वारा किया जाता है। इस परिसीमन को किस वर्ष तक रोक दिया गया है? तो इस परिसीमन को रोक दिया गया है 2026 तक। और जो जिस अमेंडमेंट के थ्रू इसे रोका गया है वो अमेंडमेंट है एटी फोर्थ अमेंडमेंट जो हुआ था 2002 में। अटल बिहारी जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में यह अमेंडमेंट हुआ था। तो 2026 तक अब सीटों का ना बढ़ाया जा सकता है ना घटाया जा सकता है। तो अभी के हिसाब से अगर सीटें देखा जाए तो लोकसभा की सीटें हैं 550 मैक्सिमम और राज्यसभा की मैक्सिमम है 250। आइए बात करते हैं तीसवा प्रश्न के बारे में। बिहार में ऑपरेशन प्रहार किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है लीकर बैन से, मतलब दारू बैन जो हो चुका है तो इसमें अभी धरपकड़ किया गया था, तो उसमें ऑपरेशन प्रहार चलाया गया था लोगों को अरेस्ट करने के लिए, तो वो था लीकर बैन से संबंधित था। इकतीसवां प्रश्न देखते हैं। इकतीसवां प्रश्न देखते हैं, प्रथम बौद्ध महासभा कहाँ आयोजित हुई थी? पाटलिपुत्र, राजगृह, अमरावती या कंगनहल्ली? तो प्रथम बौद्ध महासभा जो थी वो राजगृह, जिसको आजकल राजगीर कहा जाता है, वहाँ आयोजित हुई थी। तो ये हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। उस समय जो यहाँ पे शासक थे वो थे अजात शत्रु, अजात शत्रु जो कि थे हर्यंक डायनेस्टी से, हर्यंक डायनेस्टी से ये थे अजात शत्रु, उस समय राजा थे चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। जो हम लोगों के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है थर्ड बौद्ध महासभा। तो थर्ड बौद्ध महासभा जो है वो हुई थी पाटलिपुत्रा में, जिसको आजकल पटना कहा जाता है, यहाँ हुई थी थर्ड बौद्ध महासभा। और इस समय जो शासक थे वो थे अशोक, अशोका। तो ये थे मौर्य वंश से, मौर्य डायनेस्टी से थे ये लीडर थे, राजा थे। तो उस समय हुई थी थर्ड बौद्ध महासभा। अगर आपसे दूसरा बौद्ध महासभा पूछ दे सेकंड, तो ये हुआ था वैशाली में, वैशाली में। और अगर आपसे चौथा पूछ दे, चार बौद्ध महासभा टोटल हुआ था, अगर आपसे चौथा पूछ दे तो ये हुई थी कश्मीर में। तो ये ध्यान रखिएगा, यहाँ से अक्सर एक प्रश्न पूछा जाता है। बत्तीसवां, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? लखनऊ, कानपुर, ग्वालियर, झांसी। तो हालांकि ये नेतृत्व कर रही थी झांसी से, लेकिन इनकी जो मृत्यु ही मृत्यु हुई वो हुई ग्वालियर में। और उस समय जो ब्रिटिश सेना के नेतृत्व कर रहे थे वो थे captain Hugh Rose. Captain Hugh Rose उस समय ये ब्रिटिश सेना का नेतृत्व कर रहे थे। अगर आप पूछा जाए बिहार से अठारह सौ सत्तावन का जो युद्ध हुआ उसका नेतृत्व कौन कर रहे थे, तो वो थे कुंवर सिंह, बाबू कुंवर सिंह थे बिहार से। अगर आपसे पूछ दे लखनऊ से कौन कर रहे थे, तो लखनऊ से थी बेगम हजरत महल, बेगम हजरत महल ये कर रही थी लखनऊ से। अगर आपसे पूछ दे दिल्ली से कौन कर रहे थे इसका नेतृत्व अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, तो दिल्ली से कर रहे थे जनरल बख्त खान, बख्त खान ये कर रहे थे दिल्ली से। आइए अब बात करते हैं तैंतीसवें प्रश्न के बारे में। बंगाल विभाजन के विषय में किसने कहा था कि विभाजन हमारे ऊपर बम की तरह गिरा? तो ये थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ये इन्होंने ही कहा था कि विभाजन हमारे ऊपर बम की तरह गिरा है और इनको राष्ट्रगुरु का टाइटल मिला हुआ था। राष्ट्रगुरु इनको कहा जाता था सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। आइए आगे देखते हैं चौंतीसवां प्रश्न, बारदोली सत्याग्रह का सफल नेतृत्व किसने किया था? तो बारदोली सत्याग्रह जो कि अठारह सौ, उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ था बारदोली सत्याग्रह, और इसका सफल नेतृत्व करने वाले थे वल्लभ भाई पटेल। इनफैक्ट इसी जो सत्याग्रह का इन्होंने बहुत अच्छे से नेतृत्व किया था, इसीलिए इनके नाम के साथ सरदार शब्द जुड़ गया इनके नाम के साथ। पहले सिर्फ वल्लभ भाई पटेल थे, इस सत्याग्रह के बाद इनका नाम पड़ गया सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसमें हुआ यह था कि टैक्स बढ़ा दिया गया था लगभग तीस परसेंट तक, तो इन्होंने जब सत्याग्रह किया तो बाद में टैक्स घटाकर काफ़ी कम कर दिया गया था। तो बहुत ही सफल नेतृत्व था ये बारडोली सत्याग्रह। पैंतीसवां प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन 1946 ईस्वी में भारत भेजे गए कैबिनेट मिशन का एक सदस्य नहीं था? सर स्टैफर्ड क्रिप्स ये बिल्कुल थे, रैमसे मैकडोनल्ड ये नहीं थे, एवी अलेक्जेंडर भी थे, लॉर्ड पैथिक लॉरेंस भी थे, लेकिन ये बी जो है ये रैमसे मैकडोनल्ड ये नहीं थे, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो इस मिशन का जो सबसे मेन मकसद ये था कि भारत में शांतिपूर्ण सत्ता को हस्तांतरण कैसे किया जाए, उसके लिए संभावनाएं तलाश करना। तो वहाँ के जो पीएम थे, ब्रिटिश पीएम थे, क्लीमेंट एटली, क्लीमेंट एटली, इन्होंने ही भेजा था ये, इस टीम को उन्होंने भेजा था कि आप लोग जाइए और इंडिया में देखिए कि कैसे सफल तरीके से सत्ता का हस्तांतरण किया जाए। छत्तीसवां, प्रसिद्ध गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस एडी, उन्नीस सौ तीस एडी, उन्नीस सौ इकतीस एडी या उन्नीस सौ बत्तीस एडी? तो यह हुआ था उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था गांधी इरविन समझौता। तो इसमें हुआ यह था कि गोल मेज सम्मेलन चल रहा था, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, और उसका कांग्रेस बहिष्कार कर चुकी थी। तो वो लोग चाहते थे कि कांग्रेस के बिना तो कोई समझौता होगा नहीं, तो वो चाहते थे कि गांधी जी वहाँ पे आएँ और इस गोल मेज सम्मेलन में भाग लें, तो इसीलिए यहाँ ये समझौता किया गया था। तो उसमें गांधी और इरविन दोनों बैठकर समझौता किए थे। इसको दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है, दिल्ली पैक्ट को। ये समझौता हुआ था पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था। इसके बाद फिर लंदन में जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ उसमें कांग्रेस हिस्सा ली थी, गांधी जी उसमें गए थे। सैंतीसवां, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस सत्र में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पारित किया गया था, पारित किया था? तो इन्होंने किया था 1929 एडी, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को, और यह हुआ था लाहौर में। इसी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पारित किया, किया था। इनफैक्ट ये स्वाधीनता दिवस भी मनाए थे, और भी ये मनाए थे 26 जनवरी 1930 को स्वाधीनता दिवस इन लोग मनाए थे। और इसीलिए बाद में जब 26 नवंबर उन्नीस को जब संविधान बनकर तैयार हो गया तो इन लोग लागू नहीं किए और दो महीने का इंतजार किए ताकि इसी दिवस को, जिस दिन 26 जनवरी 1930 को ये लोग स्वाधीनता दिवस मनाए थे, तो चाहते थे कि 26 जनवरी 1950 को ही संविधान लागू हो और इसको फिर रिपब्लिक डे हम लोग मनाएं इसी दिन। अड़तीसवां सुभाष अड़तीसवां प्रश्न देखते हैं, सुभाष चंद्र बोस ने निकोबार द्वीप को नया नाम क्या दिया था? तो इन्होंने निकोबार द्वीप को जो नाम दिया था वो था स्वराज आइलैंड, और अंडमान, अंडमान द्वीप को जो इन्होंने नाम दिया था वो था शहीद आइलैंड। उनचालीसवां प्रश्न देखते हैं, फरवरी 1922 ईस्वी में पुलिस चौकी में आग लगने की घटना से संबंधित चौरी चौरा जो एक जगह है वो किस राज्य में है? तो यह है उत्तर प्रदेश राज्य में है और जो जिला है वो है गोरखपुर। गोरखपुर तो यहीं पे है ये चौरी चौरा नाम का जगह। तो इसमें हुआ ये था कि जब असहयोग आंदोलन चल रहा था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, उस दौरान क्या किए थे कि जो प्रदर्शनकारी थे उनका एक बड़ा समूह पुलिस के साथ भिड़ गया था और ये पुलिस स्टेशन में घुस गए थे और वहाँ आग लगा दिए थे, जिससे 22 से ज़्यादा पुलिस वालों की उसमें मृत्यु हो गई थी। तो इसी से आहत होकर महात्मा गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिए थे। चालीसवां प्रश्न देखते हैं, खुदीराम बोस ने किस स्थान पर किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था? तो उन्होंने मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था और इस कांड में इनके साथ थे प्रफुल्ल चाकी भी थे, इनके साथ मौजूद थे। और इसी के कारण अंग्रेजों ने फिर 11 अगस्त 1908 ईस्वी को, 1908 ईस्वी को खुदीराम बोस जी को 18 वर्ष की एज में फांसी दे दी थी। सिर्फ 18 साल के थे तब इनको फांसी दे दी गई थी। इकतालीसवां, आज इकतालीसवां प्रश्न, आजाद दस्ता बिहार में किस आंदोलन के दौरान सक्रिय रहा था? तो ये रहा था क्विट इंडिया मूवमेंट, मतलब भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ये दस्ता काफ़ी सक्रिय रहा था। तो क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया गया था 8 अगस्त 1942 को, 8 अगस्त 1942 को। और इसी दौरान आज़ाद दस्ता बिहार में काफ़ी सक्रिय था और ये बेसिकली क्रांतिकारियों द्वारा एक गुप्त गतिविधियां होती थी इसमें, और इसकी स्थापना जो है वो जेपी मतलब जयप्रकाश नारायण जी ने किया था और ये नेपाल के राजविलास जंगलों में जाकर इन्होंने इसकी स्थापना की थी आज़ाद दस्ता की। बयालीसवां, वह विकल्प चुनिए जो बिहार की सात निश्चय भाग टू योजना का हिस्सा नहीं है। तो युवा शक्ति प्रोग्रेस ऑफ बिहार ये बिल्कुल हिस्सा है, स्ट्रांग विमेन कैपेबल विमेन ये भी है, irrigation water to every field ये भी है, एयरवेज टू एवरी वन ये बिल्कुल नहीं है। तो ये तीन के अलावा जो बाकी और चार हैं वो जैसे कि एक है स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, एक है स्वच्छ शहर विकसित शहर, फिर है कनेक्टिविटी होगी और आसान, और फिर लास्ट है सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा। यही सात जो है, ये सात निश्चय जो है ये पार्ट टू स्कीम का जो हिस्सा है वो ये सात है, इसमें ये नहीं है एयरवेज टू एवरी वन ये नहीं है। तैंतालीसवां, प्रति व्यक्ति आय के अवरोही क्रम में बिहार राज्य के जिलों का सही क्रम चुनिए। तो यहाँ जो दिया गया जो क्रम है इसमें जो सबसे सूटेबल है वो है ऑप्शन ए, मतलब नवादा जो कि दिए गए ऑप्शंस में सबसे ज़्यादा समृद्ध है, फिर किशनगंज, फिर ईस्ट चंपारण, फिर अररिया, फिर शिवहर। लेकिन अगर पूछा जाए कि सबसे समृद्ध कौन सा है तो वो है पटना, और सबसे अगर पूछा जाए सबसे गरीब कौन है तो वो है शिवहर। शिवहर, पटना सबसे संपन्न और शिवहर सबसे गरीब। चौवालीसवां, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति चुना गया, तो कब चुना गया आपको ये बताना है। तो इनको चुना गया था दिसंबर 1946 में, इनको चुना गया था, संविधान सभा का सभापति चुना गया था। तो ये जो है ये पहले फर्स्ट प्रेसिडेंट भी थे हमारे देश के, और ये आते थे बिहार से। बिहार के सारण जिला जो है, सारण जिला, वहाँ पे एक गांव है जीरादेई, जीरादेई नामक गांव से ये आते हैं। पैंतालीसवां, 1946 ईस्वी में गठित अंतरिम सरकार के मंत्रिमंडल में श्रम विभाग किसे सौंपा गया था? तो जो श्रम विभाग था वो सौंपा गया था बाबू जगजीवन राम जी को सौंपा गया था। इनको प्यार से लोग बाबूजी भी कहते थे और ये पहले दलित उप प्रधानमंत्री ये बने थे। छियालीसवां, 1942 ईस्वी में किस त्योहार के अवसर पर जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से निकलकर भाग गए थे? तो ये उस समय दीपावली का त्यौहार उस समय चल रहा था और ये भागकर नेपाल चले गए थे और वहीं जाकर इन्होंने आज़ाद दस्ता का गठन किया था, जो कि 1942 में लॉन्च हुए भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान काफ़ी सक्रिय था यह दस्ता, जैसा कि हम लोग अभी पिछले क्वेश्चन में बात किए थे। सर्वोच्च न्यायालय है तो ये क्या है? एक फेडरल कोर्ट है, प्रोटेक्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स है, या तो फिर final interpreter of the constitution है, सिविल कोर्ट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ई करेक्ट हो जाएगा क्योंकि एक से ज़्यादा सही ऑप्शन है। ह्यूमन राइट को भी प्रोटेक्ट करता है, final interpreter of the constitution है, फेडरल कोर्ट भी है, तो इसीलिए ऑप्शन ई इसका करेक्ट हो जाएगा। अड़तालीसवां, सामुदायिक विकास का उद्देश्य क्या है? तो इसका जो बेसिकली उद्देश्य है वो एक ग्रामीण विकास से है, तो इसमें भी ऑप्शन ई हो जाएगा। और ये लॉन्च हुआ था 1952 में और ये लॉन्च हुआ था यूएसए के सपोर्ट से, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के सहयोग से ये लॉन्च हुआ था। उनचासवां, पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए राज्य सरकार प्रत्येक पाँच वर्षों में क्या गठित करती है? तो राज्य सरकार गठित करती है फाइनेंस कमीशन, हर पाँच वर्षों में ये गठित करती है। और यह स्टेट फाइनेंस कमीशन होता है, स्टेट फाइनेंस कमीशन होता है। और इसमें होता यह है कि ये तिहत्तरवें जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था उन्नीस सौ बानवे, इसी के दौरान इसका गठन होता है, मतलब इसी के थ्रू इसका गठन होता है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, इसी के थ्रू। पचासवां, भंडारी समिति किससे संबंधित है? तो भंडारी समिति जो है वो संबंधित है रीजनल रूरल बैंक जो है उसके रिस्ट्रक्चरिंग से। मतलब कहा जाए जो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकें हैं, क्षेत्रीय ग्रामीण जो बैंक हैं उनके पुनर्गठन से ये संबंधित है भंडारी समिति। इक्यावन, जुलाई 2022 में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे की चुनाव अभियान के दौरान गोली मारकर हत्या कर दी गई? तो ये हैं शिंजो आबे और ये थे जापान के पूर्व प्रधानमंत्री जिनकी हत्या कर दी गई गोली मारकर, और ये हत्या हुई थी 8 जुलाई 2022 को। और अभी के जो जापान के प्रधानमंत्री हैं वो हैं फूमियो किशिदा। फूमियो किशिदा अभी के जो जापान के प्रधानमंत्री हैं, तो ये पहले थे शिंजो आबे जिनकी मृत्यु हो गई, मतलब हत्या कर दी गई गोली मारकर। तो ये इक्यावन प्रश्न जो मैंने लिए हैं, अब आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपके कितने आंसर इसमें सही हुए हैं, तो फिर आप देखा जाएगा कि आप कितने, मतलब कितनी आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया है तो thank you so much last तक बने रहने के लिए। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बताइए अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा है तो आगे और भी मैं ऐसे प्रीवियस ईयर के कई सारे वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you so much.